NTSE exam के प्रिपरेशन के नेक्स्ट सीरीज़ में हमारा ये मैथ का नया वीडियो है और I hope कि जैसा बच्चों ने पुराने वीडियो को पसंद किया इस वीडियो को भी उतना ही पसंद करेंगे। और आ, हम इस वीडियो के साथ साथ इंतज़ार करते हैं बच्चों के कमेंट का और काफ़ी अच्छे कमेंट मिलते हैं, उनके लिए बच्चों को बहुत बहुत हमारे तरफ से धन्यवाद। और चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज का नेक्स्ट वीडियो। यहाँ पर Uh, सबसे पहले हम मैथमेटिक्स का एक क्वेश्चन देखते हैं कि which of the following statement is true. Here are some mathematical relations are given और इसमें से आपको बताना है कि कौन सा जो कंडीशन है वो ट्रू है। तो सबसे पहले आपको ध्यान देना होगा कि वन बाई टू जो होता है वन बाई थ्री से बड़ा होता है, क्योंकि वन बाई टू की वैल्यू ज़ीरो पॉइंट फाइव होती है और वन बाई थ्री की वैल्यू ज़ीरो पॉइंट थ्री थ्री होती है, ठीक है। और यहाँ पर इसके पावर में वन बाई थ्री लगा हुआ है, तो वन बाई थ्री का मतलब क्या होता है? वन बाई थ्री का मतलब होता है क्यूब रूट, ठीक है, क्यूब रूट, इसका मतलब होता है क्यूब रूट। एक तो छोटी वैल्यू है, ऊपर से इसका क्यूब रूट निकाल रहे हैं, एक तो बड़ी वैल्यू है, इसका सिर्फ और सिर्फ अंडर रूट निकाल रहे हैं, तो ये वाली वैल्यू तो यहाँ पर बड़ी होगी, ठीक है। तो यहीं से आपको देख लेना है कि कौन सा रिलेशन ऐसा हो रहा है यहाँ पर। तो one by two under root ये वाला यहाँ पर आपको देख लीजिए, जो थर्ड ऑप्शन है वो आपका यहाँ पर बिल्कुल सही ऑप्शन होगा यहाँ पर, ठीक है। तो आपको थोड़ा सा अपना माइंड और लॉजिक का इस्तेमाल करना है। अगर आप इस क्वेश्चन को कॉम्प्लिकेटेड समझेंगे तो दिक्कत होगी, बट अगर आपने प्रैक्टिस किया एक बार तो आपसे अच्छे से बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the mean of fifteen observations written in some order is fifty. कोई फिफ्टीन ऑब्जर्वेशन थे। आ, एक चीज़ और, जब भी आप, मैं यहाँ पर कोई क्वेश्चन करवाता हूँ तो आ, आप इसको एक्चुअली अपने लेवल पर प्रैक्टिस नहीं किए रहते तो वीडियो को थोड़ी देर के लिए पॉज कर लीजिए और फिर उसके बाद खुद से सॉल्व कीजिए, फिर सॉल्यूशन को देखिए, तो इससे आपको ज़्यादा फायदा होगा, ठीक है। यहाँ पे दिया the mean of fifteen observation written in some order is fifteen, यानी फिफ्टीन जो आ, आ, कोई भी क्वांटिटीज़ थी उनका मीन जो था फिफ्टी था, यानी जो क्वांटिटीज़ का जो सम था, सम ऑफ जो जो भी डे, डेटा था वो कितना होगा, तो फिफ्टीन इंटू फिफ्टी कर लेंगे हम तो हमें टोटल सम ऑफ डेटा मिल जाएगा, आ, जो कि सेवन फिफ्टी सॉरी सेवन फिफ्टी यहाँ पर आपका आएगा, सेवन हंड्रेड फिफ्टी यहाँ पर जो टोटल सम ऑफ डेटा होगा वो रहेगा। If the mean of first eight observation and last eight observation is forty eight and fifty three, first eight और लास्ट एट में एक बात कॉमन है कि बीच वाला नंबर जो एट्थ नंबर है वो दोनों में ऐड हो रहा है। तो जब हम फर्स्ट एट ऐड करेंगे तब तो ऐड हो ही रहा है, सेकंड जब ऐड करेंगे तो एक्स्ट्रा ऐड हो रहा है, तो हम क्या करेंगे उसमें हमारा इसमें टोटल मीन प्लस एक एक्स्ट्रा डेटा आ जाएगा। टोटल मीन हमारा इतना है सेवन फिफ्टी, तो हम इन दोनों को पता करेंगे कि कितना वैल्यू आएगा, यानी फोर्टी एट इंटू हम एट करेंगे और प्लस फिफ्टी थ्री इंटू हम एट करेंगे, तो यहाँ पर हमें जो फर्स्ट एट और लास्ट एट का सम आएगा। इसमें एट को, एट्थ नंबर को हमने दो बार ऐड किया, तो हम इसमें जब हम इन दोनों के सम में हम जब सेवन फिफ्टी को माइनस करेंगे तो हमें वो वैल्यू मिल जाएगी। जब हम इसको सॉल्व करते हैं तो हमें मिलती है जो वैल्यू मिल के आती है वो आती है एट हंड्रेड एट, और इसमें से हम माइनस करेंगे सेवन हंड्रेड फिफ्टी, तो जो फाइनल आंसर होगा वो हमारा होगा फिफ्टी एट। तो इस तरीके से इसका जो सही आंसर होगा आपका, आ, आपका फोर्थ आंसर। अगर आपने अभी तक class 10th में एपी पढ़ा होगा तो वहाँ पर आपने इन क्वेश्चंस को किया होगा। The next question है point on Y axis which is equidistant from point A and B. तो ये जो दोनों, आ, इस क्वेश्चन को हमने अपने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया है और I hope कि आप वहाँ से इसको देख सकते हैं। जो हमारा सबसे फर्स्ट वीडियो था मैथ का, और हमारे इस प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, आप वहाँ से इसको देख सकते हैं, इसका सॉल्यूशन किस प्रकार से फाइंड आउट करते हैं। तो इसका जो आंसर होगा 183 का वो होगा यहाँ पे जीरो कॉमा नाइन। इसके बाद इसमें जो ट्रिक यूज हुई थी मैं उसको बता देता हूँ कि पॉइंट ऑन वाई एक्सिस बोला है तो सीधी सी बात है कि कोई भी वाई एक्सिस का पॉइंट जो होगा वो एक्स एक्सिस की वैल्यू पर जीरो लेगा, यानी वो पॉइंट का जो रैंडम वैल्यू होगा जीरो कॉमा ए होगा। तो पहला ऑप्शन तो होगा ही नहीं। और, अ, यहाँ पर अगर हम बात करें बाकी ऑप्शंस की तो बाकी तीन ऑप्शन हो सकते हैं, बट हम इसको ट्राई करेंगे और वैल्यू को चेक करेंगे। डिस्टेंस फार्मूला से बिल्कुल करना है और आप इसको कर सकते हैं। एग्जैक्ट सॉल्यूशन के लिए मैं आपको यहीं पर टॉप में आपको लिंक दे दे रहा हूँ अपने पहले वीडियो का। आ, नेक्स्ट क्वेश्चन है 184। तो यहाँ पे दिया हुआ है कि sec theta minus tan theta equal to k है, where k is not equal to zero then what is value of sec A plus tan theta. ठीक है, तो sec theta minus tan theta के बराबर यहाँ पर के दिया हुआ है, sec theta plus tan theta की वैल्यू पूछा हुआ है। तो हम सीधी सी बात एक काम करते हैं, आ, sec theta minus, आ, tan theta में हम सेक थीटा प्लस थीटा का मल्टीप्लाई भी करते हैं, sec theta, आ, plus tan theta का डिवाइड भी कर देते हैं। तो हमारा क्या हो जाएगा, ऊपर क्या हो जाएगा sec theta minus tan theta, और हम इसी में मल्टीप्लाई करेंगे sec theta plus tan theta, और हम इसको डिवाइड भी करेंगे sec theta plus tan theta से। ठीक है, तो ए वाला जो पोर्शन होगा a, a minus b into A plus B, तो ये कन्वर्ट हो जाएगा आपका A square minus B square, यानी sec square theta minus tan square theta में, और डिवाइड हो जाएगा sec theta sec theta plus tan theta. तो यहाँ पर ऊपर वाला जो पोर्शन है आपने आइडेंटिटी पढ़ी होगी sec square theta minus tan square theta that is equal to one, तो वन अपान आपका आ गया sec theta plus tan theta. और हमने कुछ भी नहीं किया था, जो sec theta minus tan theta था वो बराबर के था, तो अभी भी के रहेगा क्योंकि हमने सेम नंबर को ऊपर मल्टीप्लाई और सेम नंबर को डिवाइड किया है, तो के की वैल्यू में कोई चेंज नहीं आएगा। अब जब ए पूरा पोर्शन अपना पोजीशन रिवर्स करेगा, यहाँ पे जाएगा और के जब यहाँ पे आएगा तो आपको वैल्यू मिलेगी, आ, sec theta plus tan theta equal to one upon k. मैंने उसी क्वेश्चन पे लिख दिया, तो I hope कि आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा होगा, तो आप क्वेश्चन को, आ, पीछे रिवाइज कर लेंगे तो आपको क्वेश्चन मिल जाएगा और आप वहाँ से इसको सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the value of k for which the system of linear equation this and this has no solution. इस पेपर का जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। The value of k for which the system of linear equation this and this has no solution. No solution, no solution कौन से केस में आता है? नो सॉल्यूशन उस केस में आता है जब A one upon A two जो होता है, अ, यहाँ पर इक्वल होता है B one upon B two के, बट it not equal होता है C one upon, uh, C two के। उसी केस में ही हमारा यहाँ पर, अ, जो रिलेशन है यहाँ पे फाइंड आउट होता है। तो हम यहाँ पे देखते हैं कि जो हमारा रेशियो है A one upon A two कितना है, तो A one upon A two का रेशियो है वन रेशियो थ्री, और B one upon B two का रेशियो कितना है तो टू अपॉन, अ, के है। यहाँ से अगर हम के की वैल्यू फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं तो, अ, चलिए हम इसको थोड़ा साइड कर लेते हैं। तो यहाँ पर <clears throat> जो, अ, one upon three, one upon three और टू अपॉन के है, यहाँ पे अगर हम बात करें तो के की वैल्यू यहाँ पे कितनी आ रही है सिक्स, यानी के की वैल्यू जब सिक्स होगी तो हमारा, अ, एक कंडीशन सेटिस्फाई होगा। बट एक और कंडीशन इसके साथ होनी चाहिए कि B one upon B two should not be equal to C one upon C two, but इसको चेक कर लेते हैं तो, अ, two upon K, uh, should not be equal to, uh, five upon, uh, fifteen, ठीक है। यहाँ पे अगर हम इसको A one, uh, B one C one मानते हैं, इसको A two B two C two मानते हैं, तो इस तरीके का रिलेशन मिलेगा। और जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो K should not be equal to, अ, यहाँ पर हो जाएगा आपका, अ, two into fifteen divided by five, यानी, अ, फिर से यहाँ पर आ रहा है K should not be equal to six, तो वहाँ पे है K should be equal to six, यहाँ पे है K should not be equal to six. तो इस हिसाब से, अ, जो क्वेश्चन है इसका यहाँ पर, अ, कोई भी सही आंसर नहीं दिया हुआ है, ठीक है। सिक्स अगर हम लगाते हैं तो भी आंसर गलत हो जाएगा, और अगर माइनस सिक्स लगाते हैं तो ये तो, अ, होना ही नहीं है। तो सिक्स ये एक क्वेश्चन इन्होंने गलत तरीके से पूछा है। तो so, uh, here we can say that this question has, uh, this question has no solution. तो ऐसे क्वेश्चन में होता क्या है, ऐसे क्वेश्चन में NTSE आपको क्या देती है, ग्रेस मार्क देती है, सभी को, अ, वन मार्क्स अलॉट कर देती है। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि if x is equal to one is a common root of equation, अगर x is equal to one दोनों का कॉमन रूट है then the value of A B, तो ए बी की वैल्यू क्या होगी, ठीक है। तो आइए चलते हैं हम इसमें देखते हैं। जब हम, अ, <clears throat> पहले इक्वेशन में वन रखेंगे तो हमें फ-, मिल जाएगा a plus a, uh, plus three equal to zero, that mean two a equal to, uh, minus three, यानी ए इक्वल टू हमारा हो जाएगा माइनस थ्री बाई, अ, टू, ठीक है। और ए की वैल्यू तो हमें मिल गई। दूसरे इक्वेशन की अगर बात करें तो one plus one plus B हो जाएगा and this will be equal to zero, so B will be equal to minus two, और ए हमें पता है और बी हमें पता है, तो ए बी की वैल्यू कितनी होगी, minus three by two into minus two, तो ए कट जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा एक्चुअली, टू टू कट जाएगा, तो जो ए बी की वैल्यू है वो आ जाएगी, आ, प्लस थ्री, ठीक है। तो इस तरीके से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो हमारा जो यहाँ पे है वन एट्टी सिक्स, इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका थ्री प्लस थ्री, ठीक है। बहुत इजी क्वेश्चन है और जो क्वेश्चन टफ होते हैं उनमें आपको बहुत ज़्यादा समय नहीं लगाना, जो क्वेश्चन आसान होते हैं उनको आपको फटाफट करके आगे बढ़ना है। यहाँ पे दिया हुआ है कोई पॉइंट्स दिए हुए हैं A comma zero, zero comma B, one comma one are collinear. तो कोलिनियर के केस में आ, जो ट्रेंगल का जो एरिया होता है वही फार्मूला हम यहाँ पे लगाएंगे और उसको हम फाइंड आउट करेंगे। और ट्रेंगल अगर बनेगा, अगर लाइंस कोलिनियर है, तीन पॉइंट्स कोलिनियर है, तो उनके द्वारा जो ट्रेंगल होगा उसका एरिया क्या होगा, जीरो होगा। बस इसी कॉन्सेप्ट का हम इस्तेमाल करते हैं। ट्रेंगल का एरिया जो आपने कोऑर्डिनेट सिस्टम में पढ़ा था वो उसी तरीके से आपको फाइंड आउट करना है। और यहाँ पर हम ए वन की वैल्यू लिखते हैं तो ए और बी वन की वैल्यू लिखते हैं यहाँ, सॉरी ए वन और ए टू की वैल्यू लिखेंगे यहाँ पर। आ, तो जैसे कि हमने लिखा, इसको लिखेंगे ए कॉमा जीरो, तो ये हो गया हमारा ए कॉमा जीरो, ठीक है। और यहाँ पे लिखेंगे जीरो कॉमा बी, तो हमने लिखा जीरो कॉमा बी, यहाँ पे लिखा हमने सी सॉरी वन है यहाँ पे, वन कॉमा वन, और नीचे हम लिखेंगे वन वन वन। अब हम निकालेंगे एरिया, ठीक है। तो इस केस में हम पहले लिखेंगे ए को, चलिए हम इसको और आगे बताते हैं। आ, हम यहाँ पे लिखेंगे सबसे पहले ए, यहाँ पे ए है, ठीक है, इसको आप ध्यान दीजिए, दिस इज एन ए, ठीक है। तो A multiplied this is equal to zero, तो ये जो हाफ है ये तो जीरो हो जाना है उधर जाके। और बाकी का हम एक्सप्रेशन खोलते हैं तो ए इक्वल टू हो जाएगा बी माइनस वन, और नेक्स्ट वाला टर्म जो होता है वो माइनस में आएगा, माइनस जीरो माइनस जीरो, फिर हम इसका मल्टीप्लाई करेंगे इससे तो जीरो कमा जीरो कितना हो जाएगा जीरो, और यहाँ पे माइनस करेंगे तो one into one minus one हो जाएगा, ठीक है। और हम अब लेते हैं सी, यहाँ पे लास्ट वाला टर्म जो है वन है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे प्लस वन। अब इस बार मल्टीप्लाई होगा जीरो कमा जीरो से वन से मल्टीप्लाई होगा तो जीरो आएगा, माइनस बी मल्टीप्लाई होगा वन से तो यहाँ पे बी आएगा, ठीक है। And this is again equal to zero. तो यहाँ पे जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो जो हमारा एक्सप्रेशन बनेगा, ठीक है, देखिए कभी कभार यहाँ पे माइनस नहीं होता, प्लस होता है, बट वहाँ पे वन माइनस जीरो आएगा, ठीक है। ये प्रोसेस मैंने आपको पहले भी वीडियो में आपको समझाया है। तो इसका जो कंप्लीट हमको लेंगे तो ए बी माइनस ए हो गया, और यहाँ की अगर बात करें तो यहाँ पे हमारा कितना आ गया, प्लस वन आ जाएगा, सॉरी जीरो माइनस वन के तो हमारा कितना आ गया माइनस वन, और जीरो से मल्टीप्लाई किया, सॉरी तो जीरो से मल्टीप्लाई किया तो जीरो ही हो जाएगा, और फाइनल मल्टीप्लिकेशन जीरो से है यहाँ पे। और यहाँ की बात करें तो हमारा हो जाएगा माइनस बी, तो A B minus A minus B is equal to zero, तो ए बी इज इक्वल टू हो जाएगा ए प्लस बी। तो अब हम इसी टी-, इसी चीज़ का इस्तेमाल करेंगे, तो one upon A plus one upon B हमसे पूछा गया है, तो इसकी वैल्यू क्या होगी, इसकी वैल्यू होगी A plus B upon A B. तो देखिए दोनों वैल्यूज़ अगर सेम सेम है तो डिवाइड करने पर इसका आंसर जो होगा वन आएगा। तो आई थिंक कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी और इसको हम आगे प्रोसीड कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो होगा यहाँ पे वन, यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। क्लियर, वन आपका सही आंसर होगा।
ठीक है, तो हम इसमें वन में लगा लेते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे कि if the centroid of the triangle form of the point, these are the some points, uh, with which centroid is being formed, uh, is at origin, origin पे है तो आपको बहुत ही अच्छे तरीके से पता होगा सेंट्रॉइड का जो, uh, फार्मूला होता है वो क्या होता है। जो कोऑर्डिनेट्स होते हैं उनका जो सम होता है वो रिस्पेक्टिवली अगर हम फाइंड आउट करते हैं तो हमारा, uh, जीरो, uh, प्राप्त होता है। तो, uh, चलिए हम इसको बताते हैं। अगर ए बी सी इस तरीके से जो पॉइंट देंगे A comma B, B comma C, C comma A, तो जो, अ, कोऑर्डिनेट्स जो, जो इसके सेंट्रॉइड हैं उसके कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, उसके कोऑर्डिनेट्स होंगे A plus B, uh, plus C, uh, divided by three is equal to zero, uh, क्योंकि रिस्पेक्टिवली दिया हुआ है कि कोऑर्डिनेट ओरिजिन पे है, और सेकंड पे भी अगर हम बात करें तो वहाँ भी A plus B plus C divided by three करेंगे तो आएगा जीरो। यानी जहाँ जो हमें एक चीज़ प्राप्त हुई वो है A plus B plus C and this is equal to zero. और हमें ये, ये जो आपको एक्सप्रेशन होगा, आपको जो इसका फार्मूला है वो आपको आता होगा कि जो A cube minus sorry A cube plus B cube plus C cube minus three A B C is equal to A plus B plus C, और यहाँ आगे बात करें तो A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A होता है। तो जब हमारा ए वाला टर्म जीरो हो गया तो ए वाला पूरा टर्म जो आर एच एस में है, ए वाला पूरा टर्म जीरो हो जाएगा, और जब जीरो हो जाएगा तो ये जो तो जो टर्म यहाँ पे माइनस हुआ है minus three A B C equal के इस साइड आएगा तो ये दोनों बराबर हो जाएंगे। ठीक है, ये दोनों यहाँ पर बराबर हो जाएंगे। बस इसी चीज़ का हम इस्तेमाल करेंगे। तो हमें क्या करना है यहाँ पे, this will be equal to three A B C, और ऐसे क्वेश्चन आपने यहाँ पर, आ, बहुत अच्छे से, आ, किए होंगे पहले भी, और आपको इनको करने का बहुत ही, आ, अच्छा एक्सपीरियंस होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डिस्टेंस बिटवीन द पॉइंट निकालना है और दो पॉइंट इस तरीके से दिए गए हैं, तो हम इसमें, आ, डिस्टेंस फार्मूला लगाएंगे। आ, डिस्टेंस फार्मूला में क्या होता है, X two minus X one, तो और, आ, Y two minus Y one आप करते हैं। तो हम चलिए करते हैं, इसमें हम इसको सेकंड पॉइंट इसको मान लेते हैं, पहले वाले को फर्स्ट पॉइंट इसको मान लेते हैं, तो क्या हो जाएगा cos theta minus sine theta का स्क्वायर करेंगे हम, और, आ, प्लस यहाँ पे हो जाएगा साइन थीटा, और जब इसको माइनस करेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, प्लस कॉस थीटा का स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, और हमको डिस्टेंस निकालना है तो हम इसको रखेंगे अंडर रूट में, और आपको बहुत बेहतरीन तरीके से पता है कि ए माइनस बी का whole square, uh, plus A plus B का होल स्क्वायर अगर हम करते हैं तो जो हमें जो वैल्यू प्राप्त होती है, आ, वो कुछ, आ, आ, इस तरीके से प्राप्त होती है। आप, आगे आप इसको सॉल्व कर लीजिए तो आपको ज़्यादा अच्छा लगेगा। आ, चलिए हम इसको करके देखते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हमने लिखा under root sine, sorry, let me see it again, Cos theta minus sine theta and cos theta plus sine theta. Okay okay, so let we see, cos theta minus sine theta का whole square plus cos theta plus sine theta, क्योंकि साइन थीटा कॉस थीटा दोनों को प्लस करेंगे दोनों एक ही बात है, स्क्वायर, और इसको हमने लिखा है अंडर रूट में। तो जब हम इसको ओपन करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, ध्यान से देखिए, जो यहाँ पे हो जाएगा cos square theta plus sine square theta minus two sine theta cos theta, ये टर्म हो गया। प्लस हम अगर इसकी बात करें तो हो जाएगा cos square theta plus sine square theta और plus two sine theta cos theta, ठीक है। और यहाँ अगर बात करें तो ये दोनों टर्म एकदम अपोजिट हैं एक दूसरे के साइन में, तो कट जाएंगे। और जो बाकी पोर्शन की अगर हम बात करें तो हो जाएगा आपका अंडर रूट टू अगर हम कॉमन निकाल लें तो हो जाएगा cos square theta plus sine square theta. और ये वैल्यू आपको बहुत अच्छे से पता है कि sine square theta plus cos square theta one होती है, तो बचा आपका अंडर रूट टू। तो इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो I hope कि क्वेश्चन आपके लिए आसान होगा, आप इसको कर सकते हैं बिना बिना सॉल्व किए। आप इसको आ, कोई भी आंसर नहीं सेलेक्ट करेंगे, आप सॉल्व करेंगे, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। अगर आपके पास अच्छा खासा एक्सपीरियंस है इसको सॉल्व करने का, नहीं है तो प्रैक्टिस कीजिए और बिल्कुल हो जाएगा। और यहाँ पे जो सही आंसर होगा आपका सेकेंड ऑप्शन जो होगा वो सही आंसर होगा। नेक्स्ट है कि 35% of income of A is equal to 25% income of B, then the ratio of income A and B. तो uh, सीधी सी बात है कि जो 35% ए के इनकम का बी के 25% इनकम के बराबर है, तो यहाँ से जो बी की इनकम है वो बिल्कुल ज़्यादा होगी और जो ए की इनकम है वो कम होगी। तो आ, कौन से ऑप्शन में आपको बी का रेशियो ज़्यादा दिख रहा है? यहाँ पे बी का रेशियो कम है, थ्री है, यहाँ पे सेवन है, ज़्यादा दिख रहा है, यहाँ पे फाइव है, ये कम है, और यहाँ पे थ्री है, ये भी कम है। तो अकेला एक ही ऑप्शन ऐसा है जिसमें बी की इनकम को ज़्यादा बताया गया है और वो ऑप्शन है यहाँ पे 190 का सेकेंड। तो इस तरीके से हम क्वेश्चंस को ट्रिक के माध्यम से भी करते हैं, बहुत ज़्यादा कैलकुलेट करने की आवश्यकता नहीं होती। और अगर आप इसको कैलकुलेट करने जाते हैं तो भी आपको बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता। चलिए हम आपको बताते हैं कि आप कैलकुलेट कैसे करते हैं। यहाँ पे देख लीजिए कि 35% ऑफ इनकम ऑफ ए, यानी एक इनकम को अगर हम एक्स मान लेते हैं, इसका 35 बटे हंड्रेड निकालेंगे, 35 बाई हंड्रेड निकालेंगे, और this is equal to Y के ट्वेंटी फाइव बाई हंड्रेड के बराबर है। तो हंड्रेड हंड्रेड तो वैसे ही कट जाना है, और अगर हम एक्स रेशियो वाई की बात करते हैं तो यहाँ पे आ जाएगा ट्वेंटी फाइव रेशियो थर्टी फाइव। तो जब हम इसको रेशियो निकालेंगे तो यहाँ पर फाइव रेशियो सेवन आपका मिल जाएगा। क्लियर? तो इस तरीके से फाइव रेशियो सेवन आपका आंसर होगा। बट अगर आप स्मार्ट माइंड से चेक करें तो बिल्कुल कर सकते हैं, बट कभी कभार स्मार्ट माइंड लगाने वाले भी फंस जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो रेशियो है वो दिया गया है आपका आ, दो, दो सरफेस का रेशियो दिया है, find the ratio and volume of two cubes. दो क्यूब्स दिए गए हैं, उनका रेशियो और वॉल्यूम निकालना है। सॉरी, रेशियो वॉल्यूम दिया गया है, आपको सरफेस एरिया का रेशियो निकालना है। रेशियो कितना है, twenty seven by sixty four, twenty seven by sixty four. तो ये क्वेश्चन आप बहुत ही अच्छे तरीके से कर सकते हैं। देखिए, वॉल्यूम का रेशियो क्या होता है, वॉल्यूम का रेशियो जो होता है रेडियस का cube, R one cube upon R two cube के बराबर होता है। तो यहाँ पे 27 और यहाँ पे दिया है 64। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो R one ratio R two का जो वैल्यू आएगा वो आएगा आपका थ्री रेशियो फोर। और यहीं से हम जब एरिया निकालते हैं तो एरिया में आर वन का स्क्वायर, यहाँ पे are to का स्क्वायर आता है। आपको स्फीयर का जो वॉल्यूम है four by three pi r cube और एरिया जो है फोर पाई आर स्क्वायर, इस ये, ये चीज़ें आपको अच्छे से आती होंगी I hope. और आ, आप उसका यूज करेंगे तो आप यहाँ पे जब जो फोर पाई जो कांस्टेंट वैल्यू कट जाती है तो इसी तरीके से हम इसको सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे जो रेशियो है वो R one upon R two के रेशियो का कंप्लीट स्क्वायर हो जाएगा और ये हो जाएगा थ्री बाई फोर का स्क्वायर और ये वैल्यू हो जाएगी nine by sixteen, nine by sixteen इसकी जो वैल्यू आएगी वो इस तरीके से आप यहाँ पे फाइंड आउट कर सकते हैं। आसान क्वेश्चन है, बट कभी कभार जल्दीबाजी में लोग फोर्थ ऑप्शन सेलेक्ट कर लेते हैं जो कि बहुत ही गलत है। आपको इतना भी क्या जल्दी रहती है, आराम से क्वेश्चन कीजिए। और I think ये आपने हमारे कई सारे वीडियोस देखे होंगे, अगर देखे हैं तो बाकी वीडियोस को जैसे आपने लाइक किया आ, उसी तरीके से इस वीडियो को भी लाइक करिए। और जो आप कमेंट लिखते हैं हमें, आ, हम उसका पूरा प्रयास करते हैं कि हम उसका रिप्लाई कर सकें और आपकी जो भी समस्या होती है उसको अपने तरफ से पूरी तरीके से सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। तो जब देखते हैं कि बच्चे हमसे जुड़े हुए हैं तो एक टीचर को अलग से ही इसमें इंटरेस्ट आता है और आपके लिए वो ज़्यादा करने की कोशिश करता है। और सच बताएं तो अपने दिन में बहुत सारे जो काम होते हैं उनको करने के साथ साथ हम आपको ये वीडियोस भी लेके आते हैं। तो बस एक जस्ट मोटिवेशन, आप लाइक बटन तो प्रेस कर सकते हैं और बाकी अपने फ्रेंड्स के साथ जो NTSE exam की तैयारी कर रहे हैं या जो नहीं भी कर रहे हैं उनके साथ इनको शेयर करें, जिससे वो बच्चे इन क्वेश्चंस को सीखें, इनको करने की जो ट्रिक है उनको भी सीखें, क्योंकि ये क्वेश्चन जो है वो आपके class 10th के लिए भी उतने ही इंपॉर्टेंट हैं जितने NTSE exams के लिए इंपॉर्टेंट हैं। क्योंकि आपका जो नया सिस्टम हो गया है वो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का हो गया है और आपसे लगभग 20 क्वेश्चन एमसीक्यू को पूछे जाएंगे, जिसमें 10 तो कंपलसरी ही हैं, 10 तो आपसे पूछे जाने ही हैं। तो आपकी साथ में 10th class के बोर्ड एग्जाम्स की भी आपकी तैयारी यहाँ पर आ, साथ ही साथ हो जाएगी, तो बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। और आ, अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। That will be beneficial for you and you will get so many questions here and for just for your practice. Okay, so let we proceed the video. यहाँ पे है next question, if the base of the triangle is decreased in area of the triangle is, यानी एक यहाँ पर कुछ ना कुछ मिसप्रिंट हुआ है, इस वजह से इस क्वेश्चन को हमको मिसस्पेल करना पड़ेगा, यहाँ पे हमको एलिमिनेट करना पड़ेगा। ठीक है, क्वेश्चन पूरी तरीके से ठीक से नहीं दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the equation of base of equilateral triangle. किसी इक्विलेटरल ट्रायंगल का जो बेस दिया हुआ है वो इतना दिया हुआ है और उसका वर्टेक्स दिया हुआ है जो इतना दिया हुआ है। ठीक है, एक क्लास, क्लास ट्वेल्थ के थ्री डी ज्योमेट्री का क्वेश्चन है जो कि आपके सिलेबस से बाहर है, इसलिए मैं फ़िलहाल इस क्वेश्चन को यहाँ पर डिस्कस नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि बताने के बाद भी अभी क्वेश्चन तो उससे बिल्कुल आना नहीं है और पता नहीं का जो इन्होंने जिन्होंने भी पेपर बनाया था ये उस पेपर में इन्होंने इसको इंक्लूड कर लिया और ये अभी फ़िलहाल आपको यहाँ पर दिक्कत करेगा, इसलिए हम इसको अभी एलिमिनेट करना है। बाकी हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे जो आपके सिलेबस में है। The length of chord of A B and A C of circle are 6 centimetre and 8 centimetre respectively. कोई एक सर्कल है जिसके दो कॉर्ड हैं 6 सेंटीमीटर और 8 सेंटीमीटर, और दोनों कॉर्ड जो हैं वो देखिए ध्यान से ए बी और ए सी, तो आप जब उनका कॉर्ड बनाएंगे तो आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। नाम क्या है कॉर्ड का, ए बी और ए सी, दोनों में कॉमन पॉइंट है ए। तो मान लेते हैं सपोज कि this is A and this is B और this is A and this is C. तो ए बी और ए सी की वैल्यू दी हुई है, ए बी की वैल्यू दी हुई है 6 सेंटीमीटर और ए सी की वैल्यू दी हुई है 8 सेंटीमीटर। और ये बोल रहा है कि जो एंगल बी ए सी है, angle B A C and this is 90 degree. So आपको पता है सर्कल के अंदर अगर कोई दो लाइन यहाँ पे जो, जो यहाँ पे कॉर्ड भी हैं और 90 डिग्री एंगल भी आपस में बना रही हैं, उन पॉइंट्स को अगर हम ज्वाइंट करेंगे तो पास होगा डायमीटर से, क्योंकि डायमीटर पर बनने वाला जो एंगल है वो कितना होता है, वो 90 डिग्री होता है, ठीक है। तो ये जो एंगल बनेगा यहाँ पे ये वाला 90 डिग्री होगा, कब, जब ये डायमीटर होगा। और अगर ये डायमीटर है तो सेंटर इसको दो भागों में डिवाइड करेगा और यहाँ पे इसका रेडियस होगा। तो हम पहले डायमीटर यहाँ पे फाइंड आउट करेंगे। आप, आ, पाइथागोरस थ्योरम जानते हैं, 6 का स्क्वायर प्लस 8 का स्क्वायर करेंगे और फिर उसका अंडर रूट लेंगे, तो under root of 6 square plus 8 square जो यहाँ पे है that will give you the value 10। और अगर 10 डायमीटर है तो रेडियस जस्ट इसका होगा हाफ, तो 10 बाई टू करेंगे तो आपको मिल जाएगा 5। तो इसका जो सही आंसर होगा वो 5 होगा। मेरे किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले क्वेश्चन को आप फिर से एक बार जरूर खुद से ट्राई कीजिए, तभी आपको ज़्यादा फायदा होगा, ठीक है। इसी तरीके से आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, कॉस कॉस 43 की वैल्यू दी हुई है। आ, कोई भी एक राइट एंगल ट्रायंगल बना लीजिए, हमने इस तरीके से बना लिया। आ, किसी भी एक एंगल को थोड़ी देर के लिए 43 डिग्री मान लीजिए, तो जो बचा एंगल वो कितना हो जाएगा 47 डिग्री का। जो कॉस 43 डिग्री है वो है x upon under root x square plus y square. अगर आप इसको ध्यान से देखें तो आ, ये जो हाइपोटेनियस है इससे अगर आप निकालना चाहें तो ज़रूर वाई रहा होगा, तभी तो ये जो हाइपोटेनियस है वो x square plus y square का अंडर रूट है। तो यहाँ से आपने ये सारी वैल्यूज पता कर ली। अब यहाँ से पूछ रहा है tan forty seven, tan forty seven मतलब अब आप यहाँ से देखेंगे तो यहाँ से देखेंगे तो परपेंडिकुलर हो जाएगा ये वाला पोर्शन और बेस हो जाएगा आपका ये वाला पोर्शन। तो यहाँ पर, अ, जो, अ, परपेंडिकुलर की वैल्यू है वो एक्स है और जो बेस की वैल्यू है वो वाई है। तो टेन फोर्टी सेवन आपको, आपको यहाँ पे टेन फोर्टी थ्री नहीं बताइएगा, टेन फोर्टी थ्री बताएंगे तब तो वाई वाई एक्स आंसर हो जाएगा, बट टेन फोर्टी सेवन पूछा गया है हमसे, तो हम रेफरेंस एंगल ऑफ रेफरेंस यहाँ पे चेंज करेंगे और हमें जो, आ, आंसर मिलेगा वो हमारा एक्स बाई वाई होगा, यानी थर्ड ऑप्शन यहाँ पर सही होगा। ये क्वेश्चन आप बहुत ही स्टार क्वेश्चन है क्योंकि इसमें कंफ्यूजिंग है और बच्चे इसमें गलती करते हैं, तो आपको इसको थोड़ा सा ध्यान में रख के चलना है। और इसी के साथ हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो यहाँ पे दिया हुआ है एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिया हुआ गया, ठीक है, have equal roots, this quadratic equation has equal roots and this quadratic equation have equal roots and this have distinct real roots, then which are the following is true. कौन सा ट्रू है इसमें बताना है आपको। 196 क्वेश्चन की बारी है और आ, कुछ क्वाड्रेटिक इक्वेशंस आपको यहाँ पे दिए गए हैं, आप इनको ऑब्जर्व कीजिए और आप इनका डिस्क्रिमिनेंट निकालिए। अगर इक्वल रूट्स हैं तो इनका डिस्क्रिमिनेंट क्या होगा, जीरो होगा। डिस्क्रिमिनेंट होता क्या है, डिस्क्रिमिनेंट होता है B square minus four A C, ठीक है। आप यहाँ से आइडेंटिफाई कीजिए, पहले इक्वेशन के मैं फाइंड करता हूँ तो बी स्क्वायर करेंगे तो हमारा हो जाएगा sixteen minus four A C करेंगे तो four into two into A plus five हो जाएगा, और जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा sixteen minus eight A plus five and this is equal to zero. So A plus five will be equal to two and A will be equal to minus three. यहाँ पर जो ए निकल के आ रहा है वो हमारा माइनस थ्री और माइनस थ्री हमारे दो ऑप्शन में है, तो still situation is not under control but little bit we got relief कि दो ऑप्शन हमारे जो हैं वो हमारे uh, यहाँ पर uh, सही तो नहीं होंगे। और अगर हम बात करें दो ऑप्शंस की तो हमारा ये दो सेकंड ऑप्शन और थर्ड ऑप्शन यहाँ से हो गए गायब, क्योंकि यहाँ पर ए की वैल्यू थ्री है, ठीक है। ऐसे केस में तुक्का भी थोड़ा बहुत काम कर जाता है, बट आ, कब काम करता है, जब प्रॉपरली आपको कम से कम दो ऑप्शन में ही बस कंफ्यूजन हो तब। अब आते हैं नेक्स्ट पार्ट पे। हम अगर फोर्थ पार्ट की बात करें तो फोर्थ पार्ट में हम कैलकुलेट करते हैं, सेम चीज़ कैलकुलेट करेंगे B square minus four A C, but यहाँ पे ए और बी दोनों हैं, ठीक है। आ, तो हम सेकेंड पार्ट में पहले देखते हैं। सेकेंड पार्ट में भी ए और बी दोनों हैं, चलिए कोई बात नहीं, किसी एक को भी देख लेते हैं। तो क्या हो जाएगा, बी स्क्वायर सेकेंड पार्ट में बी स्क्वायर यानी ए का स्क्वायर माइनस फोर ए सी, तो माइनस फोर ए, ए की वैल्यू है ए प्लस फोर और सी की वैल्यू है minus three, we will multiply it with minus three and this will be equal to zero. तो ये जो माइनस माइनस है यहाँ पे प्लस में तब्दील हो जाएगा, क्योंकि डबल माइनस यहाँ पे प्लस हो जाएंगे, और आप इसको फर्दर सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा A square plus twelve A plus four. और जब आप इसको सॉल्व करेंगे आपको ए की वैल्यू मिल गई है, ए की वैल्यू मिल गई तो आप यहाँ पे पुट करेंगे ए की वैल्यू, ए की वैल्यू पुट करेंगे, ए की वैल्यू हमारी आई थी थ्री, तो माइनस थ्री, माइनस थ्री का स्क्वायर करेंगे और plus twelve A plus four and this is equal to zero. Clear? Sorry हमने कुछ गलत किया यहाँ पे, माइनस थ्री बी था, माइनस थ्री बी था तो माइनस ट्वेल्व यहाँ पर ट्वेल्व बी भी होगा, क्लियर। तो हम यहाँ पे, अ, ट्वेल्व बी भी रखेंगे, ओके। सो हो जाएगा नाइन प्लस ट्वेल्व बी, यहाँ पे ए, ए की वैल्यू हमें पता है माइनस थ्री प्लस फोर, तो यहाँ पे हो जाएगा one and this equal to zero. तो यहाँ से क्या मिल जाएगा हमको, twelve b equal to minus nine and b equal to, uh, minus nine divided by twelve, तो थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा twelve, minus three by four, this is equal to minus three by four. B की वैल्यू क्या आ रही है हमारी, माइनस थ्री बाई फोर। तो यहाँ पे हम ऑप्शन देखते हैं, सॉरी, बी की वैल्यू जो हमारी आ रही है one ninety six, one ninety six, one ninety six, okay. अ, हमें यहाँ पे थर्ड ऑप्शन भी चेक करना होगा इसमें, ठीक है, तब हमें यहाँ पर मिलेगा, अ, जो एग्जैक्ट वैल्यू है। अ, अच्छा एक मिनट, यहाँ पे इक्वल रूट्स करने हैं हमें, तो बी की वैल्यू आ रही है minus one by three by four, but ये फोर्थ ऑप्शन भी आपको एक बार चेक करना होगा सेम डिस्क्रिमिनेंट से, बट जब आप डिस्टिंक्ट रूट की बात करेंगे तो वहाँ पर डिस्क्रिमिनेंट आपका कितना होगा, ग्रेटर देन, अ, जो जीरो आना चाहिए। आप जब इस रिलेशन को यूज करेंगे तो यहाँ पर जो आपका जो सही आंसर आएगा वो आपका आएगा 196 का, अ, थर्ड ऑप्शन यहाँ पर आपको, अ, सही आंसर मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर हमने, अ, थोड़ा सा गलत किया कि, अ, this have equal roots and this have, uh, distinct roots, then which of the following is, uh, true. तो यहाँ पर आपको जो आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपको यहाँ पर इसका जो सही आंसर मिलेगा थर्ड मिलेगा, ठीक है। डिस्क्रिमिनेंट से सॉल्व कीजिएगा। यहाँ पर जैसे मैंने किया हौच पौच हो गया थोड़ा सा, तो शायद थोड़ा बहुत मैंने कुछ गलत किया इसमें, आ, इस वजह से सही आंसर नहीं फाइंड आउट हो रहा है, बट आप इसको, आ, खुद से ट्राई कीजिएगा, जरूर बन जाएगा आपसे। नहीं बनेगा तो हम आपको नेक्स्ट वीडियो में इसको बताएंगे। आ, यहाँ पे 197 है, the value of tan 1 degree, tan 2 degree and tan 89 degree is how much. तो जो टेन एट्टी नाइन है that is equal to cot 1 degree, that is equal to cot 1 degree. आपको पता है कॉम्प्लीमेंट्स का रूल, तो टेन एट्टी नाइन को आप लिख सकते हैं, टेन एट्टी नाइन को लिख सकते हैं टेन नाइन्टी माइनस वन और this is equal to cot 1, और टेन इंटू कॉट, तो इस तरीके से सारी चीज़ें आपस में जब मल्टीप्लाई होंगी, tan into cot, tan two into, uh, cot two, तो उस तरीके से फिर लास्ट में यहाँ बीच में एक चीज़ बच जाएगा, क्या बचेगा टेन फोर्टी फाइव, और टेन फोर्टी फाइव जो बचेगा उसकी वैल्यू तो ऑलरेडी कितनी होती है 1, तो पूरा जो एक्सप्रेशन होगा उसकी जो वैल्यू होगी 197 की, उसकी वैल्यू होगी यहाँ पर आपकी, अ, 1, ठीक है। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, आपको अच्छे से आना चाहिए। 198 पे आते हैं।
एक कोई नंबर दिया गया है, इसके पावर में 220 दिया हुआ है 7 की पावर में। तो यहाँ पे हम कैसे पता करेंगे, आपको पता होना चाहिए कि 7 की पावर अगर 1 हो तो जो, आ, जो यूनिट डिजिट आएगा वो 7 होगा। 7 की पावर अगर 2 हो तो यूनिट डिजिट जो होगा आप 7 सते करेंगे तो 49 आएगा, तो यानी 49, तो यहाँ पे 9 आएगा। 7 की पावर 3 करेंगे तो 9 इंटू सेवन करेंगे तो यहाँ पे 3 लास्ट डिजिट 3 हो जाएगा। और 7 की पावर जब 4 करेंगे तो यहाँ पे सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, तो यहाँ पे 1 आ जाएगा लास्ट में। तो इस तरीके से आप इसको पता करते हैं। तो अब जो भी रिमाइंडर बचेगा आप इसमें से 4 का भाग दीजिए, रिमाइंडर अगर 1 बचता है तो 7 होगा, रिमाइंडर अगर 2 बचता है, 4 क्यों, क्योंकि इसके 4 ही टाइप आ रहे हैं यहाँ पे, इनके अलावा कोई भी यूनिट डिजिट यहाँ पे पॉसिबल नहीं है। तो इन 4 पॉइंट्स में से ही, अ, कोई ना कोई एक, अ, रिमाइंडर बचेगा, ये तो श्योर है। तो आप 4 से डिवाइड करेंगे इसको, 4 से डिवाइड करने पे 0 रिमाइंडर आ रहा है, 0 रिमाइंडर आ रहा है, इसका मतलब लास्ट वाला केस होगा, यानी यूनिट डिजिट पे क्या आएगा 1। ये ट्रिक है। अगर रिमाइंडर 1 बच रहा होता तो 7 आता यूनिट डिजिट में, रिमाइंडर 2 बच रहा होता तो 9 आता, रिमाइंडर 3 बच रहा होता तो 3 आता, रिमाइंडर यहाँ पे 4 या 0 बच रहा है, 4 या 0 रिमाइंडर बच रहा है दोनों केस में, तो यहाँ पर आपका 1 ही आएगा। इस तरीके से हम इसको फाइंड आउट करते हैं, ये ट्रिक है आपकी। नेक्स्ट है metallic cuboid of dimension 9 centimetre, 11 centimetre and 12 centimetre is melted. आ, एक बड़ा क्यूबॉइड है, उसको उसने मेल्ट किया and recasted into spherical ball of 0.3 centimetre, और इसको रिकास्ट किया गया 0.3 सेंटीमीटर के एक बॉल में। तो आप यहाँ पे, आ, फार्मूला लगाएंगे और, और आप उसको फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे। देखिए वॉल्यूम ऑफ इस, आ, क्यूबॉइड कितना है, 9 सेंटीमीटर। अच्छा, अगर दोनों साइड सेंटीमीटर में है तो फिर तो आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम, आ, नहीं होनी चाहिए, आप सेम यूनिट में भी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो 9 इंटू इलेवन इंटू, आ, ट्वेल्व एक क्यूबॉइड का वॉल्यूम हो गया, and this will be equal to N number of spherical ball into एक स्फेयर बॉल का जो वॉल्यूम होगा फोर बाई थ्री पाई, आ, पाई की वैल्यू आपको यहाँ पर पता होनी चाहिए, और साथ में आर क्यूब, यहाँ पे हमको डायमीटर दिया हुआ है तो रेडियस कितना हो जाएगा 0.3 डिवाइडेड बाई 2 का क्यूब, और जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे एन की वैल्यू आपकी आसानी से निकल के आ जाएगी, वो होगी 84000। आप इसको सॉल्व करके फाइंड आउट कर लीजिए और आपसे, आ, बन जाएगा, यानी यहाँ पर आपका जो आंसर आएगा वो फर्स्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the length of tangent drawn from the point Q to the circle is 24। आ, एक सर्कल है, ठीक है, और उस सर्कल पर बाहर से किसी पॉइंट से एक टेंजेंट ड्रॉ की गई और उसकी जो लेंथ है वो कितनी है, 24 है। And distance from Q uh, drawn from this is a point Q, uh, from a point Q to the circle and distance from Q from the center of the circle is 25. Okay, uh, the length of tangent drawn from a point Q to the circle is 24 and the distance from the Q, distance from Q यहाँ पे मतलब यहाँ से यहाँ तक सेंटर की जो दूरी है वो दी है 25। तो आपसे पूछ रहा है कि जो रेडियस है, टेंजेंट हमने ठीक से नहीं बना, टेंजेंट आपका यहाँ से जाएगा, जो रेडियस है वो कितनी होगी। तो बहुत ही आसान तरीका है और आई थिंक कि आप रेडियस निकालेंगे। यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल बनेगा, आपको पता है कि जो टेंजेंट और रेडियस के बीच का जो एंगल होता है वो 90 डिग्री होता है, और रेडियस पूछा है तो पाइथागोरस थ्योरम लगाइए, 24 का स्क्वायर प्लस आर का square and this will be equal to 25 का स्क्वायर। तो आर का स्क्वायर क्या हो जाएगा, 25 का स्क्वायर माइनस 24 का स्क्वायर, और यहाँ पे आर का स्क्वायर हो जाएगा A square minus B square से अगर लगाएं तो 25 माइनस 24 और 24, और यहाँ पे हो जाएगा 25 प्लस 24, ठीक है। This will be equal to R square, तो R square will be equal to 49, तो यहाँ पे आर इक्वल टू हो जाएगा 7, क्योंकि माइनस तो पॉसिबल है नहीं। तो ये इस केस में यहाँ पे ए माइनस बी का अगर फार्मूला लगा लेते हैं आप तो आपको बहुत लंबा कैलकुलेशन नहीं करना पड़ता। A square minus B square का फार्मूला लगा लेंगे तो this will be converted into simpler calculation, A plus B into A minus B. तो इस तरीके से आप सारे क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं और आई होप कि, आ, आपको ये पसंद आया होगा और आपसे, आपने इससे बहुत कुछ सीखा होगा। हम अभी और भी कई सारे इसके वीडियोस लेके आएंगे, आपको बस चैनल के साथ जुड़े रहना है और आपको पूरी तैयारी करनी है। क्वेश्चन नंबर 96, 196 आपको, आ, खुद से सॉल्व करना है और अगर नहीं बनता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए, हम आपको अगले वीडियो में इसका पूरा सॉल्यूशन आपको, आ, प्रोवाइड करवाएंगे, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा लेंदी और, आ, थोड़ा सा जगह का प्रॉब्लम हो रहा था, इस वजह से थोड़ा इसमें दिक्कत हुई। और इनकेस अगर और भी कोई दिक्कत आती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much for watching this video.